एक ऑथर अपनी किताब लिखने के लिए किसी मैंसन में रहने जाती हैं, लेकिन यहाँ उन्हें किसी रहस्यमयी आत्मा का सामना करना पड़ता है। तो क्या ये औरत बच पाएंगी? क्या वो इस आत्मा के रहस्य को जान पाएंगी? और क्या वो अपने बच्चों को बचा पाएगी? वेल, आज की वीडियो में हम इसी कहानी को ब्रीफली जानेंगे जो कि 2018 में रिलीज हुई एक Indonesian horror film rumah Belanda की है। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म के ओपनिंग सीन में हम एक इंसान को फॉरेस्ट में भागते हुए देखते हैं और उसके हाथ में एक बैग था। भागते हुए वो एक पुराने घर में घुस जाता है जहां वो अपने बैग से कुछ निकालने लगता है कि तभी उसके सामने एक बॉल रोल होते हुए आती है। यह इंसान इस बॉल को उठाकर एक कमरे की तरफ बढ़ता है जहां वो कुछ तो अजीब देखता है, बट then इससे पहले वो भाग पाता कोई अदृश्य शक्ति उसे कमरे के अंदर खींच लेती है, जिसके बाद हमें बस उस इंसान के चिल्लाने की आवाज आती है। यहाँ से सीन शिफ्ट होकर मूवी की मेन लीड पे फोकस करता है जिसका नाम Raya था। Raya एक सिंगल मदर थी जिनकी दो बेटियां थी नेम्ड रीना एंड इजा। साथ ही Raya काफी फेमस राइटर थी। Raya का अपने हस्बैंड दानी से डिवोर्स हो गया था क्योंकि इनके बीच काफी मिसअंडरस्टैंडिंग्स होने लग गई थी। खैर, एक दिन Raya को Hilda नाम की एक लेडी का कॉल आता है जो कि काफी रिच थी और वो Raya से पर्सनली मिलना चाहती थी। बट द थिंग वाज कि उन्होंने Raya को मिलने एक ग्रेवयार्ड में बुलाया था, which was very strange. Graveyard पहुंचकर Raya को पता चलता है कि वहां उससे मिलने मिसेस Hilda नहीं बल्कि Hilda की मां आई थी जिनका नाम Aline था। Aline Raya को बताती है कि वो Raya से एक ऑटोबायोग्राफी लिखवाना चाहती हैं और उन्होंने Raya को यहाँ ग्रेवयार्ड में इसलिए बुलाया क्योंकि वो अपना मोस्ट ऑफ द टाइम इसी ग्रेवयार्ड में बिताती हैं नियर हर लव्ड वंस जो कि इस दुनिया में अब नहीं रहे। Aline बताती है कि उनके लिए फैमिली से बढ़कर कुछ भी नहीं है। अपनी बातों के दौरान Aline बहुत इमोशनल हो जाती हैं, लेकिन बीच-बीच में वो काफ़ी स्ट्रेंजली अपने आप को कर्स्ड बता रही थी। Aline को ऐसी हालत में देखकर Hilda फौरन अपने बॉडीगार्ड से Aline को यहाँ से ले जाने के लिए कहती है। अब Hilda Raya को बताती है कि वो आज काफ़ी सरप्राइज्ड है क्योंकि Aline एक इंट्रोवर्ट है और वो आसानी से किसी के सामने कुछ एक्सप्रेस नहीं करती। इनफैक्ट उन्होंने आज तक Hilda से भी अपने पास्ट के बारे में कुछ ज़्यादा डिस्क्लोज नहीं किया है। वेल, Hilda खुश थी कि Aline किसी के साथ तो शेयर करने के लिए रेडी हुई। Hilda Raya को बताती है कि Aline बार बार ट्रैवल नहीं कर सकती, इसलिए Raya को Aline के साथ रहकर ही उनके बायोग्राफी पे काम करना होगा। Hilda उसके लिए सब कुछ अरेंज करवा देगी और इस तरह से वो शांति से ऑटोबायोग्राफी पे फोकस भी कर पाएगी। Raya के लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी क्योंकि रीना और इजा के वेकेशन स्टार्ट हो गए थे और इस असाइनमेंट पे काम करते हुए वो अपने बच्चों के साथ टाइम भी स्पेंड कर पाएगी without worrying about other things, इसीलिए Raya हाँ कर देती है। तो नेक्स्ट सीन में हम Raya, उसकी दोनों डॉटर्स और दानी को Aline के घर के बाहर देखते हैं एंड टू our surprise ये वही घर था जिसे हमने मूवी के ओपनिंग सीन में देखा था, but now it was renovated. ये लोग अंदर जाते हैं जहां Raya को टेबल पे कई सारी फाइल्स वगैरह रखी हुई मिलती हैं और तभी उसे Hilda का कॉल आता है। Hilda Raya को बताती है कि Aline की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया है, इसीलिए वो उनसे मिल नहीं पाएगी। ऑल्दो बायोग्राफी के लिए जो भी फाइल्स या पेपर वर्क्स की ज़रूरत होगी वो सब घर में ऑलरेडी मौजूद है। यहाँ हम दानी को देखते हैं जो कि घर के बाहर घूम रहा था और उसे घर के ठीक सामने एक कैट की रॉटन डेड बॉडी दिखती है। अब दानी वाज वेरी सुपरस्टिशियस और उसका मानना था कि किसी कैट की डेड बॉडी मिलना एक बहुत बुरा अपशकुन होता है। लेकिन Raya दानी की बातों को फालतू बताते हुए कहती है कि वो अपने हाथ से इतना अच्छा असाइनमेंट नहीं जाने देगी। अब दानी और Raya इस बात पे लड़ने लग जाते हैं और दानी यहाँ से चला जाता है। दानी के जाने के बाद Raya काइंड ऑफ अपसेट हो जाती है और वो दानी की कही बात से अपना ध्यान हटाने के लिए सामान वगैरह सेट करने में लग जाती है। यहाँ Raya नोटिस करती है कि लगेज रूम में उनका सामान थोड़ा बिखरा हुआ था, एज if किसी ने उसे छेड़ा है। घर में घूमते वक्त Raya को ऐसा फील होने लगता है एज if कोई उस पर नजर रख रहा है। इतने में ही उसे एक डोर अपने आप खुलता हुआ दिखाई देता है, लेकिन Raya अपने आप को समझाती है कि पुराने घर में इस तरह की चीज़ें होती ही हैं और इसमें डरने जैसी कोई चीज़ नहीं है। रात को डिनर के बाद अचानक ही पावर कट हो जाती है और जब Raya एक कैंडल जला रही होती है तब एज एन ऑडियंस हम उसके ठीक पीछे एक डिमोनिक फिगर को नोटिस करते हैं जो कि लाइट आते ही डिसअपियर हो जाता है। Raya को लाइट आते ही अपने सामने के टेबल पर एक डॉल मिलती है जिसे ले जाकर वो अपने रूम में रख लेती है और सोने चले जाती है। तभी एज व्यूअर्स हम उस डॉल का हेड टर्न होते हुए देखते हैं और Raya अपने सामने एक यंग लड़की को देखती है जो कि अजीब सी अपीयर हो रही थी। ये लड़की काइंड ऑफ क्रॉल करते हुए उसकी तरफ आ रही थी और अचानक ही Raya की नींद खुल जाती है, विच मेंट कि वो बस सपना देख रही थी। अब यहाँ से Raya घर के बाहर उसी सेम लड़की को पॉन्ड के पास देखती है और उस लड़की ने अपने हाथ में वही डॉल ले रखी थी जो Raya को टेबल से मिली थी। Raya फौरन पॉन्ड के पास जाती है जहां उसे वो लड़की तो नहीं मिलती लेकिन वो डॉल वहीं पड़ी थी। खैर अगली सुबह Raya मेन डोर पर बैठकर चाय पी रही थी तभी उसे अपने सामने एक स्विंग अपने आप ही स्विंग करता हुआ दिखता है और इसके बाद एक छोटी बच्ची उसकी आंखों के आगे से फॉरेस्ट की तरफ भागती है। Raya उस बच्ची के पीछे जाती है और यहाँ आकर वो अपने सामने एक ग्रेव देखती है। Raya उस ग्रेव को चेक कर ही रही थी कि तभी मिस्टर सूर्यवान यहाँ आते हैं जो कि Raya को आवाज़ लगाते हैं। सूर्यवान Raya को अपना इंट्रोडक्शन देते हुए बताते हैं कि वो इस विलेज के हेड है और मिसेस Hilda ने उन्हें Raya का ख्याल रखने के लिए भेजा है।
Raya सूर्यवान से पूछती है कि ये किसकी ग्रेव है, जिस पे सूर्यवान उसे बताते हैं कि ये ग्रेव मिस्टर विलियम की है। मिस्टर विलियम ने ही उस घर को बनाया था जिसमें अभी Raya ठहरी हुई थी। ब्रेकफास्ट के दौरान एजा और रीना Raya को बताते हैं कि लास्ट नाइट उन दोनों को कुछ साउंड्स आ रही थी जो कि किसी म्यूजिक बॉक्स की थी। अब Raya को ऐसा लगता है कि रीना ने एजा को डराने के लिए उसके साथ ऐसी हरकत करी होगी और इसलिए Raya उन दोनों के बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। अब दोपहर के दौरान रीना को किसी की शैडो दिखती है जो कि घर में एक रूम की तरफ जा रही थी। रीना भी उस रूम की तरफ जाने लगती है और यहाँ हम देखते हैं कि रीना घर के एक अबैंडन्ड रूम के बाहर खड़ी थी और रूम का डोर ओपन करते हुए she realises कि डोर अंदर से लॉक्ड था। रीना गैप के अंदर हाथ डालकर डोर का लैच हटाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसे ऐसा फील होता है जैसे किसी ने उसके हाथ को होल्ड कर लिया है और वो उसे रूम के अंदर खींच रहा है। रीना अपने हाथ किसी तरह छुड़ाती है और उसका शोर सुनकर Raya यहाँ आ जाती है। वो रीना को संभालती है और इन दोनों के जाते ही हम उस रूम के नीचे से पानी बाहर की तरफ फ्लो करता हुआ देखते हैं। एनीवेज, उस दिन Raya लेट नाइट तक काम करने के बाद जब सोने ही वाली थी तभी उसे पास ही का एक पियानो अपने आप प्ले होता हुआ सुनाई देता है। Raya पियानो वाले रूम की तरफ जाती है और वो देखती है कि पूरे हॉल में किसी के पैरों के निशान थे जो कि कीचड़ में सने हुए थे। वो पियानो वाला रूम पहुंचती है जहां उसे पियानो के ऊपर वही डॉल रखी हुई दिखती है। इतने में ही Raya को ऐसा फील होता है एज if कोई अभी अभी उसके पीछे से भागा हो। Raya को ये डॉल काफ़ी क्रीपी लग रही थी, इसीलिए वो इस डॉल को यहाँ से हटाकर ड्रॉर में रख देती है। वहीं दूसरी तरफ हम एजा को देखते हैं जिसे सोते वक्त किसी के हंसने की आवाज़ आ रही थी। आंख खोलने पर वो अपने सामने एक छोटी लड़की को खड़ा देखती है और वो डर के मारे अपने कंबल में छिप जाती है। नेक्स्ट सीन में हम Raya को अपने बेड पे सोते हुए देखते हैं जहां वो क्रीपी सी बच्ची उसके पीछे आती है और उसके बालों से खेलते हुए बेड पर लेट जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब Raya उठती है तब वो अपने बेड पर बहुत सारा कीचड़ देखती है और वो सोचती है कि ये ज़रूर इजा का काम होगा। Raya इजा के रूम की तरफ चल देती है जहां वो उसके रूम के बाहर वही मडी फुटप्रिंट्स देखती है, जिससे वो श्योर हो जाती है कि ये सब इजा ने ही किया था। वेल, इजा के रूम के बाहर आते ही Raya नोटिस करती है कि इजा किसी से बात कर रही थी, लेकिन रूम के अंदर कोई नहीं था। खैर, थोड़ी देर बाद यहाँ मिसेस हिल्डा आती हैं जो कि अपने साथ कुछ और फाइल्स लेकर आई थी। Raya और हिल्डा आपस में बात करने बैठ जाते हैं जहां Raya Hilda से पूछती है कि क्या इस घर में कभी कोई छोटी बच्ची रहा करती थी। इस पर हिल्डा उसे बताती है कि उसे इस घर के बारे में ज़्यादा नहीं पता, बट उसे इतना पता है कि इस घर को कई साल पहले किसी मिस्टर विलियम नाम के आदमी ने बनाया था और उनके गुजर जाने के बाद ये घर कई साल तक खाली रहा था, जिसके बाद Aline के कहने पर हिल्डा ने यह घर खरीद लिया। हिल्डा Raya को बताती है कि अगर वो इस घर के बारे में और जानना चाहती है तो उसे मिस्टर सूर्यवान से बात करनी चाहिए।
Now Raya को ऐसा फील होने लग गया था कि कहीं ना कहीं अलीन का इस घर से कोई कनेक्शन तो है और इसी सिलसिले में वो खोजबीन करने अलीन के कजन मिस्टर यांडो के पास जाने का डिसाइड करती है। मिस्टर यांडो के यहाँ आकर Raya फाइंड्स आउट कि यांडो घर पे नहीं थे, इसीलिए Raya यांडो के असिस्टेंट को अपना नंबर देकर चली आती है। दूसरी तरफ घर पर रीना अपना हेडफोन खोजते हुए इजा के रूम में एंटर करती है, जहां उसे एक बार फिर वही लड़की दिखने लगती है और वो लड़की फिर उसी अबैंडन्ड रूम की तरफ जाने लगती है। रीना उस लड़की का पीछा करने लगती है और यहाँ आकर उसे एक पुराना बाथ टब दिखाई देता है जो कि पूरी तरह कीचड़ से भरा हुआ था और उसमें से रीना को वही लड़की निकलती हुई दिखती है जो कि अब उस कीचड़ में पूरी तरह कवर हो गई थी। Raya के वापस आने पर रीना उसे बताती है कि घर में उसे अजीब अजीब एक्सपीरियंसेस हो रहे थे और उसे यहाँ अब डर लगने लग गया था, लेकिन इजा को इन दोनों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था और वो इन दोनों को इग्नोर करते हुए कोई ट्यून हम किए जा रही थी। Raya इजा से पूछती है कि वो क्या गा रही है, जिस पर इजा रिप्लाइज कि उसकी दोस्त ने उसे ये गाना सिखाया है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रीना अपने रूम में बैठकर कुछ पढ़ रही थी कि तभी वो देखती है कि इजा बिना बोले घर से बाहर फॉरेस्ट की तरफ चल पड़ी है। रीना इजा के पीछे जाते हुए उसे डांटती है, लेकिन इजा का कहना था कि यहाँ वो अपने फ्रेंड के साथ आई है। रीना इजा को लेकर घर जाने लगती है और घर वापस जाते वक्त वो दोनों मिस्टर विलियम की ग्रेव को नोटिस करते हैं, जिसे देखकर इजा रीना को बताती है कि ये ईविल ग्रैंडपा की ग्रेव है जो अपनी ग्रैंड डॉटर को हमेशा डांटते रहते थे। रीना को समझ नहीं आ रहा था कि इजा ने ऐसा क्यों कहा और पूछने पर इजा बताती है कि उसकी फ्रेंड ने उसे ये सब बताया है। वो दोनों यहाँ से घर के पास आ जाते हैं और यहाँ आते ही उन्हें घर की विंडो पर वही डिमोनिक फिगर दिखता है जिसे हमने उस रात Raya के पीछे देखा था। रीना और इजा इसे देखकर बहुत बुरी तरह डर जाते हैं और तभी Raya यहाँ आ जाती है और उनके आते ही वो डिमोनिक फिगर विंडो से डिसअपियर हो जाती है। नाउ रात को Raya अपना काम कर रही थी तभी उसके रूम में चीजें अपने आप ही मूव करने लगती हैं और इसी बीच में Raya को एक कॉल आती है जो कि मिस्टर यांडो की थी। मिस्टर यांडो Raya को बताते हैं कि वो अलीन के बारे में ज़्यादा तो नहीं जानते, बट वो इतना बता सकते हैं कि अलीन के फादर और मदर की शादी नहीं हुई थी और अलीन की मदर एडलिन इसी बीच प्रेग्नेंट हो गई थी। एडलिन के फादर ने अलीन के फादर को खरी खोटी सुनाकर एडलिन से दूर जाने के लिए कहा और इसके बाद एडलिन को अपने साथ ही रख लिया। कुछ समय बाद एडलिन की एक बेटी हुई अलीन, जिसे कुछ साल बाद अचानक ही एक नर्स उसके डैड के पास छोड़कर चली गई। Raya को अडलीन के बारे में और जानना था, लेकिन डिस्टर्ब नेटवर्क के कारण कॉल कट हो जाती है। बाहर आकर Raya देखती है कि हॉल में फिर से मडी फुटप्रिंट्स आ गए थे जो कि घर के बाहर फॉरेस्ट की तरफ जा रहे थे। अंदर स्टडी रूम में वापस आने पर वो देखती है कि उसके सारे पेपर्स वगैरह यहाँ वहाँ बिखरे पड़े थे और वॉल पर लिखा हुआ था लिलिस। Next day Raya mister Suryavan के यहाँ जाती है और उनसे उस घर की हिस्ट्री के बारे में पूछती है और यहाँ मिस्टर सूर्यवान उसे बताते हैं कि उस घर के ओनर मिस्टर विलियम एक बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड आदमी थे और उनकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी, जिसके बाद वो अपनी बेटी एडलिन के साथ ही रहा करते थे।
एक दिन एडलीन भी अपने बच्चे को जन्म देते वक्त मर गई, जिसके बाद विलियम और भी ज़्यादा एक्सेंट्रिक बिहेव करने लग गए थे और फाइनली उन्होंने एक दिन अपनी जान ले ली। मिस्टर सुलिवान बताते हैं कि मिस्टर विलियम के ग्रैंड चाइल्ड का उनकी डेथ के बाद कुछ पता नहीं चला और तब से ये घर हॉन्टेड है। इस पॉइंट पर Raya समझ गई थी कि एडलीन ही अलीन की मदर थी, जिसे जन्म देते वक्त एडलीन की डेथ हो गई थी और मिस्टर विलियम अलीन के ही ग्रैंडफादर थे। अलीन ने इसीलिए मिसेस हिल्डा को यह घर खरीदने के लिए कन्विंस किया था। अब Raya मिस्टर सुलिवान से लिलिस नाम के बारे में पूछती है, जो कि उसने लास्ट नाइट अपने स्टडी रूम की वॉल पर देखा था। मिस्टर सुलिवान उसे बताते हैं कि ये नाम उस सर्वेंट का था जो कि मिस्टर विलियम के यहाँ काम करती थी। Raya लिलिस के घर जाती है, जहाँ उसे लिलिस के बारे में पता चलता है कि लिलिस एक नर्स हुआ करती थी और यहाँ Raya समझ जाती है कि लिलिस ही वो नर्स थी जिसने अलीन को उसके ग्रैंडफादर मिस्टर विलियम की डेथ के बाद उसके डैड के पास पहुंचा दिया होगा। यहाँ लिलिस के घर पे इजा को एक म्यूजिक बॉक्स मिल जाता है और इजा उसे लेने की जिद करने लगती है। इजा बताती है कि ये म्यूजिक बॉक्स उसकी फ्रेंड को पसंद आ गया है। वेल उसके जिद करने पर वो म्यूजिक बॉक्स उसे दे दिया जाता है। घर वापस आकर रात को जब Raya की काम करते वक्त आंख लग जाती है, तब अचानक ही हम उस लड़की को Raya के पास देखते हैं और वो चिल्लाकर Raya को नींद से जगा देती है। लेकिन Raya की आंख खुलते ही वो लड़की यहाँ से गायब हो चुकी थी। Raya नोटिस करती है कि उसके लैपटॉप पर एलिस वर्ड टाइप हुआ था और तभी स्टोर रूम से अचानक ही कुछ आवाज़ आने लगती है। वहां जाकर देखने पर Raya को कुछ ओल्ड लेटर्स मिलते हैं जो किसी प्रेग्नेंट लेडी ने अपने लवर या अपने हस्बैंड को लिख रखी थी और ये पढ़कर Raya समझ जाती है कि ये लेटर्स एडलीन के थे जो उसने अपने लवर को लिखी थी। इन्हीं लेटर्स में एक और लेटर भी था जिसकी राइटिंग बाकी लेटर्स से अलग थी और ये लेटर था मिस्टर विलियम का जो कि उन्होंने अपनी डेड वाइफ को लिखा था। इस लेटर में मिस्टर विलियम ने कुछ ऐसा लिखा था,
उन्होंने तुम्हारा फेवरेट चीज़ तोड़ दिया है। अब मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। मैं उन्हें पनिश ज़रूर करूँगा।
ये सब पढ़कर Raya समझ नहीं पा रही थी कि यहाँ विलियम लेटर में किन लोगों की बात कर रहे थे और इतने में ही Raya के सामने वो लड़की एक बार फिर अपीयर हो जाती है और उसके पीछे जाने पर वो उसी डॉल को देखती है। इस डॉल को उठाकर देखने पर Raya नोटिस कि डॉल पर एलिस लिखा हुआ था, which means कि इजा की उस इनविजिबल फ्रेंड का नाम एलिस था। अब Raya उस म्यूजिक बॉक्स को ओपन करती है जिसमें उसे एडलीन और एलीन के साथ ही एलीन की हूबहू दिखने वाली एक और लड़की दिखती है और इन सब चीज़ों को जोड़कर देखने पर Raya को समझ आता है कि एडलीन की एक नहीं बल्कि दो बेटियां थी। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों का नाम था एलिस और अलीन। लेटर में मेंशन की गई चीज़ एक शो पीस थी जो कि मिस्टर विलियम की वाइफ का फेवरेट हुआ करता था और लेटर में वो लोग शब्द और किसी को नहीं बल्कि एलिस और अलीन को ही रेफर कर रहा था जिन्होंने गलती से इस शो पीस को तोड़ दिया था। लेकिन इसके बाद क्या हुआ Raya को ये नहीं पता था। तभी Raya के सामने एलिस की घोस्ट आती है जो उसे फॉरेस्ट में ग्रेव की तरफ जाने के लिए इशारा करती है। Raya इस ग्रेव को खोदती है जिसमें मिस्टर विलियम की एक डायरी रखी हुई थी। इस डायरी में विलियम ने लिखा हुआ था कि उस दिन एलिस और अलीन ने खेलते वक्त वो शो पीस तोड़ दिया था और पूछने पर एलिस ने एक्सेप्ट कर लिया कि शो पीस को उसने ही तोड़ा है। विलियम को बहुत गुस्सा आया और उसने एलिस को पनिश करने के लिए उसे बहुत मारा एंड then उसे बाथ टब में छोड़ दिया, जहां डूब कर उसकी मौत हो गई थी। विलियम ने लिखा था कि वो उस समय शराब के नशे में था और उसे बिल्कुल होश नहीं था कि वो क्या कर रहा है, और होश में आने पर उसे रियलाइज हुआ कि उसने क्या कर दिया है और गिल्ट में उसने अपने आप को ही मार डाला। तभी वो डिमोनिक फिगर Raya पे अटैक कर देता है और Raya किसी तरह यहाँ से बचकर रीना और एजा को लेकर मिस्टर सुरेवान के यहाँ भागती है। यहाँ आकर वो उस डायरी में लिखी बातों को ध्यान से पढ़ती है और उसे रियलाइज होता है कि उस घर में जो वो डिमोनिक फिगर है वो और कोई नहीं बल्कि मिस्टर विलियम ही है। मिस्टर विलियम नहीं चाहते कि उनके राज के बारे में कोई जान पाए, इसलिए वो लोगों को मार देते हैं। वो बच्ची जो उसे देख रही थी वो एलिस की घोस्ट थी, जो कि उसे अपनी डेड बॉडी ढूंढने में हेल्प कर रही थी ताकि उसे मुक्ति मिल सके। बट विलियम की घोस्ट की वजह से कोई भी उस घर में एलिस की बॉडी नहीं ढूंढ पाता। यहाँ अचानक ही रीना पजेस्ड हो जाती है और उसी घर की तरफ चल देती है। Raya भी उसके पीछे जाती है और ये लोग चलते चलते घर के पास वाली पॉन्ड के पास पहुंच जाते हैं। पॉन्ड को देखकर Raya अनुमान लगाती है कि शायद इसी में एलिस की बॉडी होगी और इसीलिए वो पॉन्ड को खोदना शुरू कर देती है। लेकिन तभी यहाँ मिस्टर विलियम का घोस्ट आ जाता है और वो Raya को चोक करने लगता है। इस पॉइंट पे यहाँ अलीन आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, और उनके साथ एलिस की घोस्ट भी यहाँ आती है और वो दोनों विलियम की घोस्ट को बोलते हैं कि वो उसे माफ़ करती हैं और अब वो मुक्त हो सकते हैं। विलियम का घोस्ट Raya को छोड़ देता है, जिसके बाद Raya एलिस की बॉडी को ढूंढ लेती है। एलिस और विलियम दोनों की घोस्ट्स को मुक्ति मिल जाती है और इसी के साथ Aline भी शांति से मर जाती है। फिल्म के लास्ट कुछ सीन में हम देखते हैं कि Raya ने Aline एंड एलिस नाम की बायोग्राफी पूरी कर ली है और इसके साथ ही वो डैनी के साथ वापस रहने लग गई थी, क्योंकि इस पूरे एक्सपीरियंस के बाद डैनी और Raya को फैमिली के इंपॉर्टेंस समझ आ गई थी। इसी के साथ फिल्म खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी rumah belanda फिल्म की कहानी और यहाँ मैं एक स्मॉल डिटेल मेंशन करना चाहूँगा, विच इज़ कि शो पीस दरअसल Aline से टूटा था, लेकिन एलिस जो कि Aline से बहुत प्यार करती थी, उसने Aline को बचाने के लिए खुद को सैक्रिफाइस कर दिया था। Aline को एलिस की घोस्ट दिखती थी और इसलिए वो अपने आप को कर्स समझती थी। Aline के ज़िंदगी के कुछ ही दिन बचे थे और मरने से पहले वो पता लगाना चाहती थी कि एलिस के साथ आखिर क्या हुआ था, इसीलिए उसने Raya को इस काम पे लगा दिया एंड फाइनली वो अपने नाना मिस्टर विलियम और अपनी लविंग सिस्टर एलिस के मुक्ति के बाद खुद भी फ्री हो गई। ये सारी एक्सपीरियंस ने Raya और उसकी फैमिली को काफ़ी क्लोज कर दिया और उन्हें फैमिली का इंपॉर्टेंस भी समझा दिया। तो बस यही थी फिल्म की कहानी और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और जाने से पहले हमारे चैनल haunting tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियोज़ लाते रहते हैं। पीस।